मैं कहूंगा कि मैंने चार हफते की जो जलनी की है मैं पहले जब गया था तो मेरी फिजिकल कंडिशन बहुत खराब थी आप ते सब देखा मैं वीलचेयर पे वहाँ पे चल रहा था पंदरा दिन हुए थे मुझे हिप रिप्लेस्मेंट सरजरी हुई थी बहुत डबल मैंड़ेड था कुछ डॉक्टर ने कहा जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए लेकिन उसके बाद भी मैंने जाने का निर्णे किया मैं थैंक्यू कहना चाहूंगा मेकर्स को जियो सिनेमा को आ उमीद है कि जो सिखाया है मेरी सीख लोग याद रखें अपने अनुभाव मेरे अनुभाव का इस्तिमाल करें और जो मैंने सीखा है वाकई ही मैं उसे मैं जिन्दे की भर याद रखूँगा जब घर से बाहर आ रहे थी तो काभी जगर कंदर लोग रहे ते रंगी खटार लिया और सिवानी तो सबस्के साथ सबके साथ इमोशनल अटाइश्मेंट है कोई नहीं है जिसको मैं कहूंगा कि मेरा उससे इमोशनल अटाइश्मेंट नहीं था सब लोग मेरे पास आते थे अच्छी बुरी बाते करते थे अच्छी बुरी बाते सुनते थे सुनाते थे ह हमारा एक रिष्टा था और रिष्टा समय के साथ डिवलप हुआ है एक मेना बड़ा वक्त होता है एक छट के अंदर है ना इस डिजिटल यूग में ना टीवी देखना ना फोन आपके पास हमारे पास है था भी तो वो एक सर्टेन टास्क के लिए था बाहरवाला के लिए व मुझे ये लगता है कि मैं वहाँ पर ट्रॉफी जीतने नहीं दिल जीतने गया था और ट्रॉफी जीतना मेरा मकसद कभी था ही नहीं मैं दिल जीतने गया था और वाकई मुझे अब ऐसा लगता है कि मैं वहाँ पर कई दिल जीत कर आया हूँ उनके आशू इस बात के गवा जाना था है उसमें आपने उन्हीं आपको नॉमिनेट कर जा कि एक लिए लोग जहां हो रहे थे कर्मा रिक्फलेक्स हुआ है इसके आप क्या कहईगे मैं सिर्विता कहना चाहूंगा कि मुझे किसी से इस बात की नारागी नहीं है कि किसने मुझे नॉमिनेट किया किसने नहीं किया बिक बॉस के घर में मुझे कुछ पर्मनेंटली नहीं रहना था चार हफते बाद नहीं तो छे हफते बाद शोग खतम होना था और मुझे बाहर आ जाना था ये बात ठीक है कि मैं चार हफते बाद नॉमिनेट हुआ ये भी ठीक है कि रंडवीर ने मुझे नॉमिनेट किया मैं सिर्व इतना क्याना चाहूंगा कि रन्वीर ने जो किया हमारी जिन्दगी में जो बड़े परिवर्टन होते हैं उसके लिए कोई ना कोई माध्यम बनता है रन्वीर भी मेरे लिए माध्यम बने इस से ज़्यादा मैं उसके बारे में कुछ नहीं सोचता हाँ अगर कोई कर्मा की बात कहता है तो मैं कहूँगा कि ये मेरे अच्छे कर्म है कि मैं इस विपरीत हालात में भी बिना किसी बड़ी मुसीबत के बिग बॉस में एक महतुपुन मैंने बिता कर आया हूँ और मैंने वहां से काफी कुछ सीखा है मैं इस रायक उनको नहीं समझता कि उनके बारे में किसी तरह की कोई जपनी करो मेरे ख्याल से बिग बॉस के घर में इस वक जितने भी लोग बचे हैं वो लोग बड़े काबिल हैं जो अच्छा खेलेगा वो जीतेगा और मुझे लगता है सबी इस काबिल है अगर कोई हारेगा और जीतेगा भी तो उन दोनों का फासला बेहत कम होगा सरा आपने जिस्तों की बात की कहीं न कहीं वही आपके बाराने का कारण नहीं बना आपको यह ऐसे लगता कि आपके ज़ने जो चारफ्तों की रही है और लग भी हो सकती है तो आपको चाने वाले काफे लोगते बड़े दिस्तों ने आपको डुबा दिया का फरक पड़ता है सर कोई ना कोई तो गिसी को डुबोता है देखिए जिन्दगी में जो है यह जो यहां लिखा होता है इसको कोई नहीं बदल पता होनी को कोई नहीं बदल पता मेरी माह का करती थी कि सामान सौ बरस का पल की खबर नहीं मतलब यह प्लान फॉर हंडर्ड है लेकिन क्या हमारी जिंदगी में अगले पल घटने वाला होता है इसकी हमें खबर नहीं होती है मैं नहीं पता मुझे नहीं पता कि कौन साइजू है कौन क्या है मैं अपर कोई टिपनी नहीं करना चाहता है स्वभाव से बहुत सरल है थोड़ी जादा गूलती है ज्यादा मजा किया है लेकिन उसको गलत लोग उसकी भाशा के कारण समझते मुझे मुझे यह रगता है कि जिस लाके से आती है उत्तरपदेश का एक ऐसा इलाका है जहां कई भाशाओ का और बोलियों का मिक्स बोला जा की के आखेश वांब बना में बताने की कोशिकिती वीकेंड का वार में और मेरा इमानना है जिस समय के साथ बदली है और यह उसकी व्यक्तिटतों में जल्द दिखेगा मेरे हिसाब से दर्शक इसके बारे में डिसाइड करें सब्सक्राइब दर्शक इसके बात में लोगों को कहा करता था और ज्यादा तर मौके पे लोगों ने मेरे हाउसमेट्स ने इस बात को सुना जाएंगे मुझे ऐसा कोई ने लिए अत्मार में जिस तरह से आपके साथ गिला शिक्वा बूल जाएंगे मैं कमेंट कर चुका हूं कि इसके बारे में कुछ नहीं करना चाहिए जाएंगे यार ओटी टी टी आरपी काहा आती मेरा भाई शब्द तो सही सोचो अपने कहा तक इसे मिलने जाएंगे उसके ग्राइग जाओंगा जाओंगा बिलकुल जाओंगा इसके बारे में तो मुझे कोई चेंज नहीं दिखा अपने जो वेट स्केलेस पर चड़ा नहीं हूं लेकिन वेट मैंने जरू लूस किया मुझे हर इंसान ने मदद की जो उस घर के अंदर था चाहे वो मैंसे बात करता हो ना करता हो मुझे पसंद करता हो ना पसंद करता हो हर इंसान ने मेरी मदद की है किसी ना किसी रूप में मदद की है और मैं सब का बहुत तहे दिल से धन्यवाद करता हूं मेरे इसाब से टॉप थी में मैं खुद हूँ